किसान भाईयों, कहीं कहीं देखने को मिल रहा है कि अचानक ओला वरिष्टी हो रही है, यानि ओले गिर रहा है जिससे फसल को नुकसान भी हो सकता है जैसे ही ताप मान बढ़ते हैं, तेज हवा चलती है, हवा की गति जब बढ़ जाती है और हवा उपर की तरफ जाती है तो जो वाताण में नमी है वो उपर चली जाती है इतनी उचाई पे कि जो नमी है वो जम जाती है और बर्फ बन जाता है और जितना उपर जाएगा तो ओले का जो आकार है वो बड़ा होता जाता है तो इसलिए आपने देखाऊगा कि आधे इंच से लगाके डेड़ दो इंच या और कभी-कभी तो उससे भी बड़े ओले गिर सकते हैं तो इस तरहे जब हवा चले और आंधी तूफान आये बिजली कड़के और तेज हवा हो तो ऐसी संभावना होती है कि ओले गिरें आजकल मौसम विभाग भी पूरवा अनुमान देता है कि ओले गिरने की संभावना है या नहीं वैसे तो ये अचानक होता है ओले गिरने का और खास करके जो हमारे बड़े खेत हैं उनमें कोई ऐसी संभावना नहीं होती कि हम ओलों से बचाव करें लेकिन जहां फलदार खेत हैं या सबजियां हैं उनके लिए ओलों के बचाव वाली नेट जाली भी आजकल उपलब्ध है तो वो किसान भाई जो फल और सबजी कर रहे हैं वो इसका लाब ले सकते हैं आम किसान भाई चुंकि जो ओले हैं ये प्राकर्दिक आपदा में शामिल हैं तो फसल भीमा में इसको भी कवर किया गया यानि इसकी संभावनाओं को भी प्राकर्तिक आफदा से फसल का नुकसान माना गया है तो जो लोग अपना फसल का भीमा कराएं हैं उनको नुकसान की भरपाई मिल सकती है तो ये ध्यान रहे कि अगर आपके खेट का नुकसान है तो तुरूंत ही कृषिव भाग को राजसोय भाग को और अपनी पंचायत को इस बात की सूचना दें क्योंकि वो सम्मंदित भीमा कंपनी को सुचित करेंगे और आपका भीमा का क्लेम उस आधार पे आपको मिलेगा तो ध्यान रहे हमें अपने फसल का बचाव करना है अगर नेट लगाने की संभावना है तो उसे देखें मौसम के पुरुवा अनुमान को हमेशा सतरकता से जानने की कोशिश करें और जो हमने भीमा करवाया है फसल का उसके भरपाई के लिए सूचना भी बहुत शेग्र 24 गंटे के अंदर अंदर जरूर देनी होती है तो ये सूचना भी आप सम्मंदित अधिकारियों को दें शेयर करें अगर आप चाहते हैं कि ग्रीन टीवी इसी तरह से किसानों को सशक्त करने के लिए कारे करता रहे तो आप भी इसमें अपना सहयोग दे सकते हैं डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिये गए लिंक पर क्लिक करें पेटियम करें एने एफटी और ग्रेडिट कार्ड के जरीए भी आप हमें सहयोग दे सकते हैं